जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका सारथी त्रिशला के साथ। कैसे हैं आप लोग, कैसे हैं घर में सब, ज़रूर बताइएगा। आज मैं आपको मंगलवार पर करने वाले ऐसे अचूक उपाय बताने जा रही हूँ जिससे आपके जीवन में 100% परिवर्तन आएगा ही आएगा, चाहे वो आर्थिक हो, चाहे मानसिक, चाहे शारीरिक या आपकी लव लाइफ को लेकर हो। तो ज़रूर करिए ये छोटे-छोटे उपाय जिससे आपकी ज़िंदगी बदल जाए। तो चले आरंभ करें, प्रारंभ करें, लेकिन उससे पहले ये तो जान ले मेरी जान कि मैं कौन हूँ, ये सब आपको बताने वाली जो रोज़ आती हूँ और आपको कुछ ना कुछ नई tips देकर जाती हूँ। मैं आपके एस्ट्रोलॉजर हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, चेहरा भी पढ़ती हूँ, आवाज़ भी पढ़ती हूँ और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूँ। क्योंकि आपकी सारथी हूँ इसीलिए आपको जीवन का सार देने चली आती हूँ। मंगल जब भी हमारे जीवन के अंदर अपनी उल्टे काम करना चालू करेगा, मंगल की वजह से जब जब भी अमंगल होगा, हमारे जीवन में बहुत सारी चीज़ों में हमें पीड़ाएं होंगी। जिस जिसको भी मंगल से रिलेटेड प्रॉब्लम रहेगी, सबसे पहले उसको हार्मोनल प्रॉब्लम्स ज़रूर होंगी। मंगल अगर अच्छा नहीं होगा तो आपका वैवाहिक जीवन कभी भी सुखपूर्वक निकलेगा ही नहीं। खास करके एक लड़की के लिए मंगल का अच्छा होना बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, मंगल आपके क्रोध को बढ़ा देता है, आपके अंदर जिद को बढ़ा देता है, आपको बहुत ज़्यादा हटी बना देता है। लेकिन यही मंगल अगर अच्छा ना हो तो ये आपके जीवन में कुछ भी टिकने नहीं देता, चाहे वो संपत्ति हो, चाहे वो पैसा हो, चाहे आपके इन्वेस्टमेंट्स हो, चाहे आपके रिश्ते हों। आप जितना देते जाएंगे उतना खाली होते चले जाएंगे। आपके जीवन में आप जब जब भी पांच कदम आगे चलेंगे, मंगल अगर अच्छा नहीं होगा, ये आपको सात कदम पीछे लाकर खड़ा कर देगा। बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा होता है, वो बहुत मेहनत से किसी काम को करते हैं, कोई प्रोजेक्ट करने जाते हैं और एकदम से पता चलता है कि सब कुछ करने के बाद उस पर ठप्पा या नाम किसी और का लग गया, उन्हें उस प्रोजेक्ट से एंड मोमेंट पे से निकाल दिया गया। कोई काम हमने बहुत मन लगाकर करने की कोशिश की और अंतिम समय में वो काम हमारे हाथ से ही चला गया।
कल सुबह तक हमने सोच रखा है कि हम ये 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 चीज़ें पूरी कर लेंगे और आज रात को कुछ ऐसा हो गया कि हम वो काम पूरा कर ही नहीं पाए। हम पैसा बहुत कमा रहे हैं, काम बहुत अच्छा कर रहे हैं, रोज आए दिन अपने बिजनेस की ग्रोथ के लिए नए नए आइडियाज़ लेकर आ रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हमारे हाथ में पैसा टिक नहीं पाता। घुमा फिरा के सारी चीज़ें कर्जे में चली जाती हैं या मजबूरी में हर बार हमें कर्जा लेना पड़ता है। ये सारी की सारी प्रॉब्लम्स आपको मंगल की वजह से फेस करनी पड़ती हैं। भूमि से जब जब भी दिक्कत आएगी, मान लीजिए कि आपका मंगल अच्छा नहीं है, जब जब भी सास और बहू की प्रॉब्लम्स होंगी और लड़का ज़्यादातर अपनी माँ की तरफदारी करेगा, तो ये मान के चलिएगा उसकी कुंडली में चंद्रमा और मंगल का कहीं ना कहीं संबंध ज़रूर बना होगा। मैं जब जब भी आपको ऐसी कोई चीज़ें बताती हूँ, आप ये सोचते होंगे ये कैसा कॉम्बिनेशन बता दिया, ये कैसी चीज़ों के बारे में इन्होंने बात कर दी। पर बेटा एस्ट्रोलॉजर हूँ, बताती हूँ ना आपको कि चेहरा भी देखती हूँ, आवाज़ भी पढ़ती हूँ। ये सारी चीज़ें मेरी ज़िंदगी के रिसर्च में से निकली हुई हैं। उसी के आधार पर आपको बताती हूँ कि कुंडली में जब जब भी ऐसा कॉम्बिनेशन आएगा, तब तब ऐसा व्यक्ति पत्नी और माँ में से माँ की ही ज़्यादा बात सुनेगा, माँ को ही हमेशा सही मानेगा, माँ की ही चमचागिरी ज़्यादा करेगा, पत्नी उसके लिए कहीं मायने रखेगी ही नहीं। ऐसी कंडीशंस में आपको क्या करना चाहिए कि आपके जीवन में ये मंगल अमंगल ना करें, इस मंगल की वजह से आपकी गृहस्थी में दंगल चालू ना हो जाए। और एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर कोई आपसे रूठ गया है, कोई आपसे बात नहीं कर रहा है, किसी ने आपको ब्लॉक कर दिया है, कोई आपकी शक्ल देखने को तैयार नहीं है, तो मंगलवार को ये करा हुआ उपाय आपकी सारी समस्याओं को कर देगा दूर। तो चलिए जानिए स्टेप बाय स्टेप क्या करना चाहिए। अगर आपकी मैरिड लाइफ में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है, मंगलवार के दिन एक कांच की लाल बोतल के अंदर, लाल रंग की बोतल होनी चाहिए कांच की, पानी भरकर रख दीजिए। सुबह सूर्य उदय से लेकर सूर्य अस्त तक उस बोतल को आप सूर्य के सामने रख दीजिए। उसके बाद उस बोतल के पानी को आप अच्छे से स्टोर करके अपने पास रखिए और आने वाले सात मंगलवार, मतलब उस मंगलवार के बाद जो भी मंगलवार आएंगे, आपको इसी से स्नान करना है। स्नान करते वक्त आपको अपना और अपने हस्बैंड का नाम लेना है और बोल देना है कि हम दोनों में बहुत असीम प्यार बढ़ जाए, हम एक दूसरे के साथ हमेशा खुश रहें, एक दूसरे की बात सुने, एक दूसरे की बात माने भी।
अगर आपको किसी भी कारण से कर्जा बढ़ता जा रहा है, आपके जीवन में बहुत ज़्यादा दिक्कतें आ रही हैं और ये कर्जा आपका उतरने का नाम नहीं ले रहा है, मंगलवार के दिन एक कटोरी लाल मसूर की दाल ले लीजिए, उसके ऊपर 27 पत्तियां केसर की रख दीजिए, लाल कपड़े में बांधिए और इसे ले जाकर शिव जी के मंदिर में रखाइए। अपने कर्जे की मुक्ति के लिए उनसे प्रार्थना करिए और कहिए कि हे प्रभु, मेरे सिर से जितना भी कर्जा है वो ख़त्म हो जाए, और बोल दीजिए कि जब मेरा ये कार्य पूरा हो जाएगा तब मैं 7 मंगलवार आकर आपके यहाँ पर भोग लगाऊंगी। ज़रूर करिए छोटा सा ये काम, आपके कर्जे उतर जाएं तो भोलेनाथ को भोग लगाना बिल्कुल मत भूलिएगा। जब भी हम कोई मनौती मांगते हैं उसे लिख कर रख लिया कीजिए, ताकि जब आपका काम हो जाए तो आप उसे भूले नहीं। अगर आपके जीवन के अंदर बहुत ज़्यादा दिक्कतें चल रही हैं, फिजिकली आप बहुत परेशान हैं, या तो आपको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है या आपको हार्मोनल प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा दिक्कत कर रही है। लड़कियों को अगर ये दिक्कत होती है तो इनके जीवन में बहुत ज़्यादा कठिनाइयाँ बढ़ जाती हैं। बेचारी बच्चियों को बहुत सारी चीज़ें अपने जीवन में सहन करनी पड़ती हैं। तो इसके लिए आप ये छोटा सा सरल उपाय ज़रूर करिए। मंगलवार के दिन 7 आप गुड़ की डली ले लीजिए, उसे लाल कपड़े में रख लीजिए, उसे अच्छे से बांध दीजिए और उसके बाद इसे ले जाकर हनुमान जी के मंदिर में चढ़ा दीजिए। 5 मंगलवार ये उपाय करिए और फिर देखिए कि आपको राहत कैसे मिलने लगती है। अगर आपका कोई आपसे रूठ गया है, आपसे नाराज़ हो गया है, आपको ब्लॉक कर गया है या आपसे अपना रिश्ता तोड़ गया है और आप उससे अपने आप को अलग नहीं कर पा रहे हैं, आप अभी भी उससे बहुत प्यार करते हैं, तो ये छोटा सा उपाय करिए ताकि वो आपके पास लौट कर आ जाए। 5 लाल पुष्प ले लीजिए। आपको पता है मंगलवार सिर्फ हनुमान जी का वार नहीं होता, मंगलवार को देवी की भी आराधना की जाती है और देवी अपने आप में प्रेम का ही सबसे बड़ा रूप होती हैं। इसीलिए मंगलवार के दिन 5 गुलाब के फूल ले लीजिए, देवी माँ के मंदिर में जाकर उनके श्री चरणों में चढ़ा दीजिए। चढ़ाने के बाद वो पुष्प आप पुजारी जी से वापस ले लीजिए। उसके बाद आप आकर एक सफ़ेद पेपर पर लाल पेन से उस व्यक्ति का नाम लिख दीजिए जिसे आप अपने साथ हमेशा के लिए चाहते हैं।
उस पेपर के ऊपर पांच गुलाब के फूल जो आप मंदिर से लेकर आए थे रख दीजिए और ये सारा सामान ले जाकर किसी सुनसान जगह पर एक थोड़ा सा गड्ढा करके दबा दीजिए। आप 10 दिन का इंतज़ार करिए और फिर देखिए कैसे उस व्यक्ति का मन आपके लिए पलट जाता है। किसी ना किसी तरीके से वो आपको रिस्पॉन्स करता है और आपकी ज़िंदगी में वापस आता है। चलिए, छोटे-छोटे उपाय मैंने आपको बताए, लेकिन अगर किसी का मंगल उसके वैवाहिक जीवन में या उसके घर में कलह बढ़ाता जा रहा है तो ये एक छोटा सा उपाय करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपकी जन्म पत्री के अंदर भी अगर कोई भी ग्रह आपको बहुत ज़्यादा परेशान करता है, जिसकी वजह से आपके जीवन में बहुत सारी कठिनाइयाँ आती हैं, तो आप अपनी जन्म पत्री दिए गए नंबर्स पे कॉल करके, व्हाट्सएप करके या मैसेज करके दिखा सकते हैं। इसके लिए आपको हमारे यहाँ अपॉइंटमेंट लेना अनिवार्य होता है। चलिए जी, जाते जाते आज का महासारथी उपाय आपको बता जाती हूँ। चलिए तो ज़रूर करिएगा ये छोटा सा उपाय। और उपाय क्या है? आपको 27 मंगलवार तांबे के लोटे के अंदर जल डालकर और थोड़ा सा लाल चंदन डालकर शिव जी के मंदिर में उन्हें अर्पित करना है और उन्हें लाल रंग की मिठाई का भोग लगाना है। करिए छोटा सा उपाय, जीवन में परिवर्तन आए तो मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं फिर आऊँगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेके। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं ही जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा। ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। मैं जल्द आपसे मिलने आऊँगी, तब तक के लिए राधे कृष्णा।
सारथी मां त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी मां त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ-साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी मां त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट एस्ट्रोलॉजर के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।